जय हिंद दोस्तों, इस वीडियो में हम लोग SSC CGL 2018 के पेपर का जो है हम लोग मैथ के पेपर, मैथ केवल देखेंगे इस पेपर में। और पिछले वीडियो में हमने रीजनिंग और जनरल अवेयरनेस का वीडियो बनाया है, तो उसे भी आप लोग देख सकते हैं, उसमें सारा दिया हुआ है। ये ऑफिशियल डाउनलोड किया गया है, ये कोई अपने से बनाया नहीं गया है। ये मॉडल पेपर जो है ये ऑफिशियल है। तो शुरू करते हैं क्वांटिटेटिव एप्टीट्यूड। पहला क्वेश्चन देखिए, जो क्वेश्चन आपको नहीं आ रहा है समझ में उसको आप लोग कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं, हम उसका कंप्लीट सॉल्यूशन आपको सेंड कर देंगे, ठीक है, या उस पर एक स्पेशल वीडियो बन जाएगा। इसका स्क्रीनशॉट लेके आप लोग इसे सॉल्व कीजिए और देखिए आंसर आपका सही आ रहा है कि नहीं आ रहा है, या फिर आप कितना तेज इसको हल कर पाते हैं, ठीक है। तो देखिए पहला क्वेश्चन है, किसी वस्तु का अंकित मूल्य तीन सौ पंद्रह रुपया है और उसे दो सौ अट्ठासी रुपये में बेच दिया जाता है, इससे चार परसेंट हानि होती है। तो वस्तु का लागत मूल्य लागत से कितने प्रतिशत अधिक अंकित किया जाना चाहिए, ठीक ना, या कितना किया गया था, तो इसका आंसर होगा पाँच, ठीक है। क्वेश्चन नंबर दो पर चलते हैं। दूसरा में दिया है ए बी सी की दक्षताओं का अनुपात चार पाँच और तीन है। एक साथ काम करने पर वो तीनों उस काम को 25 दिन में पूरा कर लेते हैं। ए और सी दोनों मिलकर 35 परसेंट काम को कितने दिन में पूरा करेंगे, तो इसका आंसर होगा 15 दिन में। सॉल्व करना आपका काम है। अगले वीडियो में हम इसका सॉल्यूशन के साथ डालेंगे, ठीक है। अब आगे देखते हैं, यहाँ पे क्वेश्चन नंबर तीन, थीटा का वैल्यू जीरो से नब्बे के बीच में है और दिया हुआ है कि cos square theta is equal to three cot square theta minus cos square theta, तो हमें बताना है half sec theta plus sine theta whole inverse कितना होगा। तो आंसर है two two minus root three. देखिए क्वेश्चन नंबर चार एवरेज से है। एवरेज दिया हुआ है कि कक्षा में कुछ विद्यार्थी उनका औसत अड़सठ पॉइंट फाइव है और चार ठो नए लड़के जिनका वेट बहत्तर पॉइंट टू है, सत्तर पॉइंट एट है, सत्तर पॉइंट थ्री है, सिक्सटी सिक्स पॉइंट सेवन है, वो आ जाते हैं, तो कुल लड़कों का औसत भार तीन सौ ग्राम बढ़ जाता है। तो बताना है कुल कितने विद्यार्थी पहले थे। अब अगला क्वेश्चन अलजेब्रा से है। सोलह x square nine y square four z square twenty four x minus y plus z minus sixty one है, तो x y plus two z का वैल्यू बताना है। तो ये सिंपली आपका जो है अलजेब्रा के फॉर्मूले से लग जाएगा, a square plus b square plus c square plus two a b two b c two c a, ऐसे कुछ क्वेश्चन होता है। इसको आप लोग सॉल्व कर लेंगे तो इसका वैल्यू आएगा five, x y plus two z का वैल्यू।
अब नेक्स्ट डाटा इंटरप्रिटेशन का क्वेश्चन आ गया। ये ग्राफ दिया हुआ है कि 2013, 14, 15, 16, 17 में कारें A B C D E कंपनियों का ये दिया हुआ है कि मतलब 2013 में ए पैंतीस ठो क्या किए बेची है, उत्पादन हज़ार में दिया है, पैंतीस हज़ार उत्पादन है। 2014 में ए का उत्पादन चालीस हज़ार है। तो ये ग्राफ से आपको आंसर देना है। क्या आंसर देना है कि 2013 में सी और ई की कारों का कुल उत्पादन का वर्ष 2014 और 16 में डी के डी तथा 2017 में ई के प्रकार के कुल उत्पादन का अनुपात कितना था। ठीक है, तो इसका आंसर होगा आठ और तेरह। अगला क्वेश्चन त्रिकोणमिति से है, sine theta minus two sine cube theta बटे two cos cube theta minus cos theta का होल स्क्वायर है और प्लस वन है, जहाँ थीटा 45 डिग्री के बराबर नहीं है। तो हमें बताना है इसे सॉल्व करने पर क्या आएगा। तो इसे सॉल्व करेंगे तो सेक थीटा आएगा। इसको आसानी से सॉल्व किया जा सकता है। इसमें से साइन थीटा ऊपर से नीचे से कास थीटा कॉमन करके हल करेंगे तो हो जाएगा। अगला है दिया हुआ क्वेश्चन नंबर एट, राजू की आय उसके व्यय से बीस परसेंट अधिक है। यदि उसकी आय में साठ परसेंट और उसके व्यय में सत्तर परसेंट की वृद्धि होती है तो बचत कितने परसेंट बढ़ेगी या घटेगी, तो ये बताना है। तो इसका जो एक फार्मूला होता है, ट्रिक होता है, जैसे हंड्रेड माइनस डी वन बटे hundred minus P one is equal to hundred minus D two by hundred minus P one, तो इससे करके लगाएंगे तो <coughs> आ जाएगा। ठीक है, और नहीं आएगा तो इसको जैसे आप सॉल्व कर सकते हैं कीजिएगा, सॉल्यूशन अगले वीडियो में। अब इसमें मिल गया, किसी निश्चित गति से पंद्रह किलोमीटर की दूरी तय करने पर बी की तुलना में ए को तीस मिनट ज़्यादा लगता है। यदि ए अपनी गति दोगुना कर दे तो बी को उसी दूरी को बी की तुलना में एक घंटा कम समय लगता है, तो बी की गति कितनी है किलोमीटर प्रति घंटा में, ये बताना है, और ये आएगा छः किलोमीटर प्रति घंटा। अगला क्वेश्चन नंबर दस है, दस सेंटीमीटर और आठ सेंटीमीटर त्रिज्या वाले दो वृत्त पी और क्यू एक दूसरे को काटते हैं। पी क्यू बराबर बारह सेंटीमीटर है और वृत्त के केंद्र केंद्रों के बीच एक्स सेंटीमीटर दूरी है, तो एक्स का मान कितना होगा, तो ये एक्स का मान होगा तेरह दशमलव तीन। स्क्रीनशॉट लेके सॉल्व कीजिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है, cos theta is equal to two P by one plus P square, तो टेन थीटा का मान बताना है। तो आप लोग सिंपल एक ट्रायंगल बना के कर सकते हैं, ये आ जाएगा one minus P square upon two P. अगला क्वेश्चन है, त्रिभुज ए बी सी और डी ई एफ समरूप हैं, तो त्रिभुज ए बी सी का क्षेत्रफल सौ स्क्वायर सेंटीमीटर है और डी ई एफ का फोर्टी नाइन सेंटीमीटर स्क्वायर है, तो ए बी सी का शीर्षलंब पाँच है, तो डी ई एफ का कितना होगा, तो सिंपल ये रेशियो में ही होता है, तो सौ बटे उनचास और पाँच बटे समथिंग जितना होगा उसको आप लोग सॉल्व कर लीजिएगा। अगला क्वेश्चन है, दस मीटर, आठ मीटर, छः मीटर माप वाला आयताकार टैंक जिसके ऊपर एक मीटर व्यास का वृत्ताकार छेद है, ऐसे टैंक को बनाने के लिए लोहे की कितने चादरों की आवश्यकता, कितने मीटर स्क्वायर में इसकी आवश्यकता होगी? तो होगी three seventy two point nine metre square. फिर वही पिछला क्वेश्चन आ गया डीआई वाला, जिसमें कार वाला दिया था, पैंतीस हज़ार, चालीस हज़ार, अड़तालीस हज़ार, ये सब हज़ार में डीआई जो दिया ग्राफ दिया है। तो इसमें बताना है दो हज़ार तेरह, चौदह, पंद्रह और सत्रह में बी प्रकार की कारों का कुल उत्पादन दो हज़ार सत्रह के सभी प्रकार की कारों के कुल उत्पादन से कितने परसेंट कम है या अधिक है, सबको ऐड करके उसका परसेंट सिंपल निकाल लेना है। अगला क्वेश्चन है, रेनू ने एक वस्तु को बारह सौ चालीस में खरीदा और उसे पच्चीस परसेंट घाटे पर बेच दिया, तो उस राशि उस राशि से एक वस्तु एक और वस्तु खरीदी और चालीस परसेंट लाभ पर भेज दिया बेच दिया, तो रेनू को कुल मिलाकर कितना परसेंट लाभ हुआ? चलते नेक्स्ट क्वेश्चन में। क्वेश्चन नंबर सोलह है, सिंप्लीफिकेशन करना है। फाइव डिवाइड बाई फाइव का इतना का इतना, मतलब जहाँ का है वहाँ मल्टीप्लाई करके मल्टीप्लाई और डिवाइड करना है। सिंपल क्वेश्चन, इसको आप लोग पहले डिवाइड करते हैं, फिर मल्टीप्लाई करते हैं, फिर ऐड करते हैं, उसके बाद सब्ट्रैक्ट कर लेते हैं। अगले क्वेश्चन पे चलते हैं। फिर वही डीआई का क्वेश्चन इसमें दिया हुआ है कि वर्ष 2015 में ए प्रकार और 2013 में सी प्रकार की कुल उत्पादन पाँच वर्षों में डी प्रकार की कुल उत्पादन का कै परसेंट है। तो इसको क्या करेंगे कि ए 2015 में ए प्रकार की और 2013 में सी प्रकार के कुल उत्पादन के कारों को जोड़ लेंगे और पाँच वर्ष में डी का ये जोड़ लेंगे और उसका जो है हम अपना परसेंटेज निकाल लेंगे कि कुल कितना कि कुल कितना परसेंट है उसका। तो आंसर आ जाएगा तिरालीस बयालीस, सेकेंड ऑप्शन है तिरालीस पॉइंट फाइव। अगला क्वेश्चन भी इसी से है, इसको पाई चार्ट में अगर डिनोट करेंगे, बी प्रकार की कारों का उत्पादन संबंधित आंकड़ा वृत्त आरेख द्वारा प्रदर्शित किया जाता है। 2016 में कारों का उत्पादन को दर्शाने वाले आंकड़े का त्रिज्यखंड सेक्टर केंद्रीय कोण कितना होगा? 2016 में बी का कितना उत्पादन है तो उसको एंगल से दर्शाना है, तो 80 डिग्री आ जाएगा पाई चार्ट पे। त्रिभुज ए बी सी में A D perpendicular B C है और B E perpendicular A C है, दो ठो परपेंडिकुलर एक ट्रायंगल में, तो ए डी और बी एक दूसरे को एफ को काटता है, तो बी एफ बराबर ए सी दिया हुआ है, तो एंगल ए बी सी की माप बताना है, वो 45 डिग्री होगा। अगला क्वेश्चन है x plus y plus z बराबर उन्नीस है, एक्स वाई और वाई जेड और जेड एक्स बराबर एक सौ चौदह है, तो क्यूब का अंडर रूट बताना है। X cube plus y cube plus z cube minus three x y z का मान कितना होगा, तो उन्नीस आएगा।
अगला क्वेश्चन है एट एक्स प्लस वाई का क्यूब माइनस सत्ताईस एक्स माइनस वाई का cube divide by five y minus x is equal to x square plus b x y plus c a y square, तो a plus b plus c का वैल्यू बताना है, तो ये सोलह आएगा। ये सब ट्रिक पे लगने वाले सवाल हैं, बिल्कुल आसान सवाल है। अगला क्वेश्चन है एक त्रिभुज ए बी सी के अंतर्गत एक वृत्त जिसका केंद्र ओ है बनाया गया है, ए ओ को बढ़ाने पर वह वृत्त को के पर मिलता है, ए डी बी सी पे परपेंडिकुलर है, तो एंगल बी दिया हुआ है अस्सी डिग्री और सी सिक्सटी फोर डिग्री, तो डी ए के की माप बताना है, तो वो होगा सोलह डिग्री। इसको आप लोग सॉल्व कर सकते हैं। आठ अंकों की संख्या दिया हुआ है और वो संख्या बहत्तर से विभाज्य है, तो five x minus three y का वैल्यू बताना है, तो यहाँ पे होगा माइनस वन। नेक्स्ट देखते हैं, पहले एक्स वाई निकाल लेंगे, फिर वहाँ five x minus three y में रख के निकालेंगे तो माइनस वन आ जाएगा। पच्चीसवां और लास्ट क्वेश्चन है, दस परसेंट प्रति वर्ष की चक्रवृद्धि ब्याज की दर से किसी निश्चित राशि पर ढाई परसेंट ब्याज में वर्षों में सोलह सौ तेईस रुपये है, जब ब्याज वार्षिक संयोजित है, राशि क्या है। मतलब इसमें दिया हुआ है कि दस परसेंट रेट है, चक्रवृद्धि है और ढाई वर्ष में उसका ब्याज है सोलह सौ तेईस है, तो वार्षिक संयोजन कितना है, मतलब एक साल में कितना जुड़ रहा है ये बताना है। तो ये हो गया हमारा लास्ट क्वेश्चन। अगली वीडियो में हमने इंग्लिश का भी पेपर दिया हुआ है और रीजनिंग का और जनरल अवेयरनेस का भी दिया हुआ है, तो आप लोग उसे चाहें तो देख सकते हैं। आई होप आप लोगों को ये वीडियो अच्छा लगा होगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।